हलो वच्चो स्वागत आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल नेक्स्ट स्टेप अपर दोस्तो मैं हुरा में शोधरी अपन पढ़ रहे थे NCRT क्लास 12 ड्राइंग सब्जेक्ट दोस्तो इसमें अपन पढ़ रहे थे बसोहली चितर सेली से ही उत्पन हुई गुलेड चितर सेली जोस्तो अपने स्टार्टिंग में बात की थी कि पहाडी जो चितर सेली है इसको मुख्य रूप से कांगडा सेली के रूप में जना जाता है और कांगडा जो सेली है उससे पहले पूर्व कांगडा सेली के रूप में कई सेली आई जो एक तो बसोहली चितर सेली थी और एक गुलेर चितर सेली थी आज अपन पढ़ेंगे गुलेर चितर सेली के बारे में बसोहली चितर सेली का जैसे जैसे अंत हुआ उसके बाद में एक नई दूसरी जो सेली पनपी उसे गुलेर सेली के रूप में जाना गया गुलेर सेली जो है वो कांगडा सेली और बसोहली चितर सेली के बीच के समय की चितरसेली है, सबसे पहले पन देखते हैं इस चितरसेली का जो विकास है वो मुख्य रूप से एक तो राजा गोवर्धन के समय हुआ और एक राजा दिलिप सिंग और बिशन सिंग के समय पर इस चितरसेली का सबसे जदा विकास हुआ, सबसे पहले पन देखते हैं इश्वितिक जाते जाते जो बसोली चितर सेली है वो पूरी तरीके से दीरेदीरे लुपत हो रही थी और इथार्वी सpower लिक्ए जो सुरुआति तीन महीने है उसमें पूरी तरीके से परिवर्तित हो गई एक नई चितर उनके समय पर ये परिवर्तन देखने को मिला। पंडित सेवू और उनके बेटे मानक वे नेंसुक के साथ। पंडित जो सेवू है वो एक मुखे चितरकार है तो पंडित सेवू जो है वो अपनी दो बेटों जिनका नाम है एक का नाम है मानक और एक का नाम है नैंसुक है उन्होंने इस सेली को प्रसिद्धी प्रदान की अथार्ट पंडित सेवू और नैंसुक उसके जो बेटे थे मा इस सेली को रूप देने लगे और इस सेली का पूर्वे कांगडा गुलेर सेली या कांगडा गुलेर के नाम से जाना गया। यह सेली बसोहली से अधिक रूची पूर्ण थी। ज़्यदा इंट्रेस्टिंग थी। ज़्यदा इंट्रेस्टिंग थी। ज़्यदा इंट्रेस्टिंग थी। ज़्यदा इंट्रेस्टिंग थी। गुलेर सेली। नैन्सुक जो है वो राजा बलवंत सिंग के दर्बारी च 2-4 पिचान में इसवी से लेकर बाद का जो समय था वह व्ह ₫ चितर सेली किस में परिवर्थित हो रही थी? गुलर ash चितर सेली में और आगया चलकर 1780 के लगबग ₃ available ₃-कांगडा ₃-कांगडा ₒ फिर्वर्थित हो शौनओ उगा चितर सेली में और आगया चलकर 1780 के लगबग यह सेली कांगडा सेली में परिवर्थित हो गई अपने देखा था कि जो सबसे पहनी चितर सेली थी कौन सी बसोली चितर सेली उसका विकास हो था 1660 से प्रारण और 1660 से स्टार्ट होकर 1695 इश्वी तक वो दीरी-दीरे परिवर कांगडा चितर सेली के नाम से जाना गई तो अपने देख रहे थे कि 1780 तक यह कांगडा सेली में बदल गई थी दूसरी राजा की बात करें अपन दिलिप सिंग और बिशन सिंग इनके समय पर इस सेली का विकास हुआ एक तो अपने देखा गोवर्दन के समय जो चेंजे काम कर रहे थे उस समय पी चितरकार काम कर रहे थे क्यों इसके परमाना हमें कहां मिलते हैं देव सिंग वे उसके पुत्र बिशन सिंग उन दोनों के जो चितर बने हुए हैं वो लगबग 1730 के दसक से पहली के चितर हैं यानि कि अपन कह सकते हैं कि जब दिलिप सिंग सासन क कर रहा था उस समय पर ये चित्र सेली अस्तित्व में आचो के थी इसमें चित्र बनने लग गए थे जिसका प्रमान हमें मिलता है कि 1730 से पहले दिलिप सिंग और उसके पुत्र बिशन सिंग दोनों के चित्र बने गए अब वापस अपन थोड़ा सा पीछे चलते हैं दोस्तो सबसे पेले कुन है दिलिप सिंग फिर उसका बिस्ण सिंग पिसंग की मरति हो गए यालिकि विसंग से पहले ही मारा गया तो दोस्तों अब गद्दी पर कौन बैठेगा दिलिप सिंग की मृत्य के बाद में तो उसकी सिंगासन पर बैठा गोवर्धन जिसे अपनी आपर अपन चर्चा कर रहे थे कि गोवर्धन की समय पर भी जो है ये परिवर्धन देखने को मिला और इसका विकास हुआ तो गोवर्दन जो है वो सिंगासेन पर बेठा आगे पर देखते हैं चित्रकार मानक द्वारा चित्रित गीत गोविंद की सरंकला दोस्तों चित्रकार था जिसका नाम था मानक उनकी द्वारा एक चित्र सरंकला लिखी गई जिसका नाम था गीत गोविंद कब लिखी गई 1730 1730 में चितरित की गई गीत गोविंद और इसकी मुख्य विशेष्था क्या है जो अपने पहले देखा था पहाडी बसोली चितर सेली के विशेष्थाओं में कि इसमें ब्रंग के पंखो का इस्तमाल किया गया है गीत गोविंद में ब्रंग के पंखो का इस्तमाल किया गया है दूसरे अपने देखें नैनसुक दुआरा रचित कई प्रकार के चितरकार थी यह अपने देखा तो नैनसुक जो है वो अपने घर नगर को छोड़ कर यानि कि गुलेर को छोड़ कर बलवंत के दरबार में चला गया और बलवंत के दरबार में जाकर उसने चितरनकारी प्रा तो उसके दर्बार में ये चला गया और वहाँ जाकर इसने कई चितर बनाए यानि कि बलवन्त के दर्बार में इसने बलवन्त के इसके लावा बलवन्त के परिवार के साही दर्बारियों के चितर बनाए मुख्य रूप से इसने जो चितर बनाए वो बलवन्त यानि कि राज ठंड का समय है, सर्दे का समय है, तो उस समय राजा जो बलवन्त है, वो रजाय ओडे हुए, बैटक में बैटा है, इस प्रकार का चितर भी उसने बनाया, किसने बनाया है, दोस्तों, नैन सुक ने इस प्रकार के चितर बनाया, आगे एक प्रकार की गत्वीदियो में सामिल हो तीन चित्रकार अपने देखे, तो तीसरा चित्रकार कौन सा था है, मानक या मानकू, मानक चित्रकार, इन्होंने गोवर्धन और उसके परिवार पर चित्र बनाए, गोवर्धन कौन था दोस्तो, ये जो दरबारी था, ये जो राजा था, इसके उपर इसने कई परकार के चि जाही दिया था, साथ में उसका जो उत्रादिकारी है, उसने भी इस चितरकला को सरक्षन दिया था, इसके अलावा उसके दरबार में नैनसुक, खुसाला, फट्टू, गोदू और अने इक जो इन चितरकार थी, उनके बेटे भी इनके दरबारे में चितरकारी का काम कर रहे तो दोस्तो ये दूसरी आपकी लेक्षर जिसमें अपने पढ़ा, कौन से चितर सेली के बारे में, गुलेड चितर सेली के बारे में, अब आगे जो वीडियो होगा, आगे जो लेक्षर होगा, उसमें अपने पढ़ेंगे कांगड़ा चितर सेली के बारे में, हाई होप अची तरीके से समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं भी समझ में आ रहा है, आप दुबारा से इसे रिवाइज करें, दुबारा से पढ़े, इसके नोट्स बनाए, जैसे जैसे बोड पे लिखा हुआ है, आप ठीक अपनी कोपी में इसे नोट डाउन करें, दोस्तों इन नोट इसको आप रिवाइज करते रहे हैं, पांस दिन से, साथ दिन से एक बार रिवाइज करोगे, तो ये प्रमानेंटली स्टोर हो जाएंगे आपके माइंड में, अगर आप एक बार वीडियो देख रहे हो, और उसे छोड रहे हो, तो फिर ये याद नहीं होने वाला है, फिर रख होसला वो मनजर भी आएगा, प्यासे के पास सलकर समंदर भी आएगा, ठकर ना बैठ, ए मनजिल के मुसाफिर, मनजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा, तो दोस्तों आप भी जो है, इसे रेगुलर रिवाइज करते रहें, मैं स्योर हूँ कि आपको क्लेर ली ये समझ में आ जाएगा, क्लेरली आप इसे पढ़ लोगे, और क्लेरली आपका एग्जाम क्लेर होगा, और आपको आगे भी ये काम में देखा, तो दोस्तों वीडियो पसंद आए, तो लाइक वाइसा,